हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से अपने एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी को पता है कि जब भी आपकी काजोल मैम एक सेपरेट वीडियो के साथ आती हैं तो कुछ ना कुछ स्पेशली लेकर आती हैं। जी हाँ, तो जी हाँ, बिल्कुल सही सोचा आपने। आज मैं इस वीडियो के थ्रू लेकर आई हूँ एक ऐसी चीज़ जो आगे आने वाले बोर्ड एग्जाम्स में आपके बहुत काम आने वाली है। तो मैम आप ऐसा क्या लेकर आए हो? मैं लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के लिए Accountancy का टू मंथ स्ट्रैटेजी। देखा जाए तो अब आप लोगों के पास सिर्फ टू मंथ्स ही तो बचे हैं। टू मंथ्स? पर मैम अभी तो सितंबर ही चल रहा है। हाँ बच्चों, सितंबर चल रहा है और बहुत जल्द बीतने भी वाला है और ये सितंबर तो आपके एग्जाम्स में ही निकलने वाला है, राइट? तो उसके बाद आए मैम अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, एग्जाम्स तो फरवरी में है ना। बट बेटा ये जो अक्टूबर नवंबर है, सिर्फ यही दो मंथ्स हैं आप लोगों के पास पढ़ने के लिए, क्योंकि दिसंबर में याद है क्या होता है? प्री बोर्ड एग्जाम्स। वहां पे आप प्री बोर्ड की प्रिपरेशन करेंगे। जनवरी में एक्सटर्नल प्रैक्टिकल्स होंगे और फैब में तो है ही खतरे की घंटी, योर बोर्ड एग्जाम्स। तो बताइए कहाँ है हमारे पास समय? तो अब हमें अपनी कमर कस लेनी है क्योंकि अब हमारे बोर्ड एग्जाम्स आने वाले हैं, तो हमें उनके लिए खुद को पहले से ही प्रिपेयर करके रखना है। तो इस टू मंथ की स्ट्रैटेजी को मैं आप तो इस टू मंथ स्ट्रैटेजी में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप अपने Accountancy का पूरा सिलेबस सिर्फ दो महीने में ख़त्म कर सकते हैं। बट स्ट्रैटेजी बताने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात हो जाए। देखो बच्चों, सबसे पहले तो जब भी आप अपनी किसी भी चीज़ की तैयारी करते हैं, आप किसी भी सब्जेक्ट को उठाते हैं उसके सिलेबस को फिनिश करने के लिए, तो आप रेंडमली ना उठाएं और हमेशा आपको प्लानिंग करनी चाहिए। आप सबसे पहले अपने सिलेबस को उठाइए, उसके कॉन्सेप्ट्स को देखिए, चैप्टर्स देखिए, नंबर ऑफ चैप्टर्स कितने हैं, उसमें कॉन्सेप्ट्स कितने हैं। इस तरीके से आप अपने सिलेबस की समरी प्रिपेयर करिए। चाहे तो आप cbse का सिलेबस भी उठा सकते हो, उसमें आपको पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन दी हुई होती है। देन उसके बाद जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, सो प्लान योर टॉपिक्स। आप अपने टॉपिक्स प्लान करिए कि इस दिन में मुझे इतने इतने टॉपिक्स कवर करने हैं। Always set your day wise target, okay. और उसमें भी आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको टाइम बाउंडेड रहना है कि इतने टाइम में हमारा ये कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो जाने चाहिए, राइट। दूसरी बात, आजकल बच्चों का भी एक, बच्चे भी ना एक ट्रेंड follow कर रहे हैं, आप कह सकते हो कि उनकी भी एक अपनी एक स्ट्रैटेजी है। क्या स्ट्रैटेजी है कि बच्चों को आजकल ना शॉर्टकट चाहिए। उन्हें चाहिए कि यार ठीक है, हमें प्रिपेयर करना है ना एक चैप्टर, उठाते हैं youtube से एक वन शॉट वीडियो, उसे देख डालते हैं और सोचते हैं हमारा काम हो गया। बच्चों आपकी ये स्ट्रैटेजी अच्छी है, बट अभी के लिए नहीं। अभी आप जिस स्टेज पर हो, अभी आप लर्निंग स्टेज पर हो। जब आप रिवीजन स्टेट पर आएंगे, जब आप रिवीजन की कंडीशन में आएंगे, तब आपके लिए वो वन शॉट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी आपके पास इतना टाइम है कि आप छोटी-छोटी चीज़ों को भी आपको यहाँ पर देखकर चलना है। आपको फिलहाल चैप्टर्स को डिटेलिंग में प्रिपेयर करना है, क्योंकि आपको ही पता है कि एमसीक्यूज आते हैं तो बहुत डिटेल में आते हैं। आपको सीयूईटी के लिए भी खुद को प्रिपेयर करना है तो बहुत डिटेलिंग में जाना होता है हमें। तो आपको फिलहाल अभी चैप्टर्स को पढ़ना है डिटेल में।
ताकि आप छोटी से छोटी चीज़ें उस कॉन्सेप्ट के बारे में समझ सकें। हाँ, जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और अपने एग्जाम से पहले आपको एक रिवीजन चाहिए होता है तो वन शॉट इज़ गुड। तो आपने देखा होगा, अगर आप मेरे चैनल को follow कर रहे हैं या मैं वीडियोस डालती हूँ यहाँ पर डेली अपनी लाइव क्लासेस की, तो उसके अंदर आप उस तरीके से पढ़ रहे हो, अगर हार्डली टेन टू फिफ्टीन मिनट्स की एक वीडियो होती है कंसेप्ट से रिलेटेड, तो अगर आप डेली भी पंद्रह पंद्रह मिनट निकाल के वो वीडियोस देखेंगे तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, राइट, और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और बिल्कुल ऐसा ही आप वहाँ पे पढ़ाया जाता है जैसे कि आप स्कूल में या अपने कोचिंग्स पे पढ़ते होंगे, राइट। तो ये दो बातें मुझे आपको बतानी थी। और दूसरी चीज़, आउट ऑफ हंड्रेड की दौड़ में आपने भी भागना है, हमने भी आपके साथ भागना है, लेकिन प्रेशराइज नहीं करना खुद को, ना आप खुद को प्रेशराइज करेंगे ना मैं। हमें बहुत अच्छे से तैयारी करनी है, हमें सब कुछ करना है, हमें पढ़ाई भी करनी है, हमें अपनी ट्वेल्थ को एंजॉय भी करना है, ठीक है, हमें पेरेंट्स को भी टाइम देना है, फ्रेंड्स को भी टाइम देना है, हमें सब कुछ करना है और साथ में बढ़िया तरीके से पढ़ाई भी करनी है, तैयारी भी करनी है। मैं भी आपके साथ मेहनत करूंगी, आप मेरे साथ मेहनत करेंगे और मिलजुल के हम उस टारगेट को बिल्कुल अचीव करेंगे। सो चलो बच्चों, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। हूँ मैं अब आपको कि ये टू मंथ स्ट्रैटेजी है कैसे, तो चलिए। आ, यहाँ पर हमारे पास, आपको भी पता है कि Accountancy के अंदर हमारे पास तीन वॉल्यूम्स हैं, right, volume one, volume two and volume three. Volume one आपकी पूरी पार्टनरशिप के ऊपर बेस्ड है, जहां पर आप पार्टनरशिप के fundamentals, goodwill, admission, retirement, death and dissolution, यानी कि खोलने से लेकर बंद करने तक पार्टनरशिप के बारे में आपने सब कुछ इस बुक में पढ़ा। वॉल्यूम टू है अबाउट द कंपनीज, यहाँ पर आप कंपनी की अकाउंटिंग करेंगे, जहां पर, अ, शेयर्स किस तरीके से इशू किए जाते हैं, डिबेंचर्स किस तरीके से इशू किए जाते हैं। और वॉल्यूम थ्री है हमारी the analysis of the financial statements, यानी कि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनानी तो आ गई हैं, बट उनके एनालिसिस कैसे किया जाता है, उसके बेसिस पर किस तरीके से इंटरप्रिटेशन होता है, किस तरीके से रिजल्ट फाइंड आउट्स होते हैं, वो हम इस बुक के अंदर पढ़ेंगे। मतलब बेसिकली हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं the tools of analysis of financial statement, right. Okay, so come to the volume one now. आपकी जो वॉल्यूम वन है वो थर्टी सिक्स marks की है, ठीक है। अब उसके अंदर जो हमारा चैप्टर नंबर वन है ये है फंडामेंटल्स ऑफ पार्टनरशिप। देखो बच्चों, जब आप पहली बार आप पढ़ना शुरू करेंगे ना, मैं यही सोच के चल रही हूँ कि आप फर्स्ट टाइम इसको पढ़ रहे हैं, तो जब आप पहली बार पढ़ना शुरू करोगे तो थोड़ा फ्लो बनने में आपको टाइम लगेगा। पहला चैप्टर है भी थोड़ा सा बड़ा, प्लस आपको स्पीड बनाने में टाइम लगेगा। स्टार्टिंग के चैप्टर में आपको समय लगने वाला है। हो सकता है मैंने यहाँ पे चार दिन दिया, पांच दिन भी ले लो, नो प्रॉब्लम, उसे आप आगे कहीं पर एडजस्ट करिएगा, ठीक है। तो पहले वाले चैप्टर में आपको चार दिन लगेंगे, क्योंकि इसके अंदर ना बहुत छोटे छोटे से कंसेप्ट हैं जो आगे आपको काम आएंगे, तो उसको बहुत अस-, अच्छे से करना, क्योंकि बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है ये हमारे लिए। फिर chapter number two is goodwill, accounting for goodwill, उसमें कुछ ऐसा खास है नहीं, एक ही दिन में आपका वो चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इवन मैं तो कहूँगी आधे दिन में ही कंप्लीट हो जाएगा।
Then third chapter change in change in profit sharing ratio. अब आपको पता है कि ये चैप्टर हमारे लिए इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके ऊपर बेस्ड हमारा एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, क्योंकि जो कंसेप्ट हम यहाँ पढ़ने वाले हैं वो रिपीटेडली आगे वाले चैप्टर से हमारे पास बिल्कुल आएंगे। तो इस चैप्टर को अगर आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लिया तो फोर, फाइव, सिक्स को करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। क्यों? रिवैल्यूएशन सब में सेम है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉसेस का ट्रीटमेंट सेम है, existing goodwill, goodwill raise and written off अगर आप पढ़ रहे हैं तो ये तो बिल्कुल सेम है सब चैप्टर्स में। बस एडमिशन की गुडविल के केस अलग हो जाते हैं, रिटायरमेंट की गुडविल का अलग हो जाती है, वो एक एक एंट्री का फर्क पड़ता है, ठीक है। तो आपको चैप्टर नंबर थ्री को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो इसको मैंने यहाँ पे दो दिन अलॉट किए हैं, पर अगर आपसे तीन दिन भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। उसके बाद chapter number four admission of a partner, ये तीन दिन लेगा आपके। क्यों? क्योंकि वैसे तो आपका बेस बन चुका होगा चैप्टर नंबर थ्री में, क्योंकि वही सेम कंसेप्ट वहाँ पे रिपीट होने वाले हैं। बट जस्ट बिकॉज ये चैप्टर ना थोड़ा सा हमारा सिक्स marks के जो क्वेश्चन आते हैं वो इसमें से आने के चांसेस होते हैं और हर साल आते ही हैं। तो इस चैप्टर को के जो बड़े वाले क्वेश्चंस हैं वो हमें ज़्यादा प्रिपेयर करने पड़ते हैं, जनरल एंट्रीज के साथ अलग करने हैं, अकाउंट्स के साथ अलग करने हैं, तो इसमें आपको थोड़ा सा समय लगेगा और आपको इसको अच्छे से करना भी है, तो इसलिए इसको आप तीन दिन देंगे। फिफ्थ चैप्टर है आपका रिटायरमेंट। रिटायरमेंट में कुछ खास आपको नहीं पढ़ना, वही आधी चीज़ें तो एडमिशन वाली हैं, ट्रीटमेंट चीज़ों का वही रहेगा, बस आपने जो रिटायरिंग पार्टनर है उसका अमाउंट कितना ड्यू निकलेगा वो निकालना सीखा, वो निकालना आपको सीखना है। उसके अलावा जो रिटायरिंग पार्टनर है वो अपनी गुडविल कौन सी रेशियो में लेके जाता है, उसकी क्या एंट्री होती है, आपको वो सीखना है। और the most important is the retiring partners loan account, ठीक है। तो इसलिए इसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो ये दो दिन में हो जाएगा आपका। सिक्स चैप्टर है आपका डेथ। अब डेथ में कुछ खास कंसेप्ट नहीं है। डेथ में आपको डिसीज पार्टनर का शेयर ऑफ प्रॉफिट अच्छे से प्रिपेयर करना है, डिसीज पार्टनर का कैपिटल अकाउंट अच्छे से प्रिपेयर करना है और कुछ जनरल एंट्रीज। तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, एक दिन में आराम से ये हो जाएगा। जैसा आप रिटायरमेंट में लोन अकाउंट बनाना सीखते हैं वैसे डेथ के अंदर भी सेम उसी तरीके से ही लोन अकाउंट बनाने को आता है। तो अगर आपने वहां सीख लिया तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। अब आपका डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। अब ये चैप्टर है तो ईजी क्योंकि इसके अंदर कुछ खास बहुत ज़्यादा कंसेप्ट नहीं है, हार्डली क्या है, आपको रियलाइजेशन अकाउंट सीखना है। अगर आपने रियलाइजेशन अकाउंट बनाना सीख लिया, अगर आपने रियलाइजेशन की एंट्री करना सीख ली, तो बस एट्टी परसेंट चैप्टर आपका वहीं खत्म। उसके बाद पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना, लोन अकाउंट बनाना, कैश या बैंक अकाउंट बनाना, उसमें कुछ भी खास नहीं है। मेन रियलाइजेशन ही इस चैप्टर के अंदर चीज़ है। तो इसको करने में आपको तीन दिन लगेंगे। आपको बहुत सारे रियलाइजेशन के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, जनरल एंट्रीज के अलग और अकाउंट्स के अलग, ठीक है। तो इसी के साथ आपकी जो फर्स्ट बुक है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो देखो जरा कितने दिन में आपकी फर्स्ट बुक कंप्लीट हो रही है। तो देखो बच्चों सिक्सटीन डेज में आपने वॉल्यूम वन कंप्लीट कर ली।
जो कि कितने की, सिर्फ 36 marks की आपकी ये बुक है, ठीक है। बट इसको करने के बाद ये नहीं कि तुरंत आप वॉल्यूम 2 पर आ गए, इतनी जल्दी जंप नहीं करना है। आपने क्या करना है, इसको करने के बाद आपको 3 दिन इसी बुक की प्रैक्टिस करनी है। यानी कि अब आप सारे चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, अब आपको पता है कि सभी चैप्टर्स में क्या होने वाला है, तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठाएँ या सैम्पल पेपर्स उठाएँ, उसमें सिर्फ और सिर्फ वॉल्यूम 1 के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें। देखो कि जब आपके पास सारे क्वेश्चंस एक साथ आते हैं सभी चैप्टर्स के, तब आप उसे अटेम्प्ट कर पाते हो या नहीं कर पाते हो, ठीक है। तो 3 दिन तक लगातार आपको उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, राइट। अब देखो 16 प्लस 3, 19 डेज में आपने वॉल्यूम 1 कंप्लीट कर ली, ठीक। अब आते हैं वॉल्यूम 2 पे, जो कि है 24 marks की। और देखो आपने, आपने पूरे साल कुछ भी नहीं किया यार। मैं सबके लिए स्ट्रैटेजी बता रही हूँ जिसको 100 आउट ऑफ 100 लाने हैं। तो 20 marks का तो प्रैक्टिकल है, वो तो जो आप जैसा परफॉर्म करेंगे उसी के ऊपर है। आपको 80 में से 80 लेकर आने हैं, तो ये पूरी स्ट्रैटेजी अगर आप follow करोगे तो बिल्कुल आएँगे। बट देखो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं पूरा सिलेबस कवर नहीं कर पाते, तो भैया आपने पूरे साल में कुछ भी ना किया हो ना, आप ये 2 चैप्टर पढ़ लो। पूरे साल में क्या आप 2 चैप्टर भी प्रिपेयर नहीं कर सकते? आप ये 2 चैप्टर करो, देखो 24 marks तो यही है। फिर यहाँ से कोई एक आधा हल्का चैप्टर उठा लो, कम से कम 40 marks के लिए भी आप प्रिपेयर कर लोगे तो भाई पास हो। अब देखो क्योंकि अपन को ना हीरो बनने, हीरो नहीं बनना है, हमको ये नहीं देखना कि यार एकदम से हम 80 में से 80, हमारा पहला टारगेट 80 नहीं है, 80 में से 27। भाई पहले में पास होना है, पहले हम उस 27 को अचीव करना चाहते हैं, पहले वो 27 मिल जाए हमें, उसके बाद 80 तो हमें लाना ही लाना है, बट पहले वो 27, पहले सेफ्टी चाहिए अपनी कि भाई 27 आगे पास हो गए, ठीक है ना। तो इसलिए आपको उस तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करना चाहिए कि भाई पहले वो है, फिर उसके बाद वहाँ तक तो हमने पहुँचना ही है, ठीक है ना। तो मैं आपका चैप्टर नंबर 8 है इशू ऑफ शेयर कैपिटल। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब लेंदी भी है, इसको आपने 10 दिन देना और पूरी निष्ठा के साथ देना है भाई 10 दिन। अगर आपने इसको 10 दिन दे दिए तो बहुत बढ़िया तरीके से आपको ये चैप्टर समझ में आ जाएगा। और बहुत प्रैक्टिस करनी है इसकी, बहुत बहुत बहुत। 6 marks का एक क्वेश्चन आपको इस चैप्टर में से 100% दिखेगा, तो बहुत अच्छे से इस चैप्टर को प्रिपेयर करना है। तो लगभग आपको 10 दिन इसके अंदर लग जाएँगे, ठीक है। अगला चैप्टर है इशू ऑफ डिबेंचर्स, जिसमें लगने वाले हैं आपको 5 दिन। हो सकता है यहाँ पर आपको 12 दिन भी लग जाए, तो वो आप यहाँ से कॉम्पेंसेट करिएगा, क्योंकि अगर आपने शेयर्स कर लिया तो आपका डिबेंचर्स का भी बेस बन जाएगा, क्योंकि आधे कंसेप्ट उसमें भी वही सेम आते हैं, इशू वाले कंसेप्ट उसमें भी थोड़े बहुत सेम ही आते हैं। तो अगर आपने शेयर्स कर लिया तो डिबेंचर में आपको कोई खास प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, उसमें कुछ छोटे छोटे से कंसेप्ट हैं जो आपके जल्दी हो जाएँगे। तो इसलिए मैंने फिर भी यहाँ पर 5 दिन अलॉट किए हैं। अब यहाँ पर 15 दिन के अंदर अंदर आपकी वॉल्यूम 2 तैयार, 15 दिन के अंदर। फिर वही बात, आराम से नहीं बैठना है, ये नहीं सोचना हमें सब कुछ आ गया है। आपने वॉल्यूम 2 की फिर प्रैक्टिस करनी है। इसको करना आपने 2 दिन, 2 दिन सिर्फ और सैंपल पेपर में से आपने पार्टनरशिप की प्रैक्टिस करी होगी, उसी का पार्ट ए में से आपने शेयर्स की प्रैक्टिस करनी है, डिबेंचर्स की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। देखिए 17 डेज में आपने इसको भी प्रिपेयर कर लिया, ठीक है।
अब आते हैं वॉल्यूम थ्री पर। आपकी जो वॉल्यूम थ्री है ये ट्वेंटी marks की है, बट आप इसे सिर्फ ट्वेंटी marks की मत सोचना, ये फोर्टी marks की है। क्यों? क्योंकि जो आपका प्रैक्टिकल है वो भी इसी में सही है। जो आप फाइल बनाने वाले हैं स्पेसिफिक प्रोजेक्ट, अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी है तो बिल्कुल जाके देखिएगा। मैंने प्रोजेक्ट फाइल की पूरी एक वीडियो सेपरेट डाल रखी है, उसमें मैंने आपको समझाया हुआ है कि किस तरीके से आपको प्रैक्टिकल फाइल प्रिपेयर करनी है Accountancy की, ठीक है। तो वो प्रैक्टिकल जो है वो इसी में से ही है। इसी के जो लास्ट के दो चैप्टर्स हैं, चैप्टर नंबर फोर एंड फाइव और थ्री भी, तो इसी में से ही आपको Accountancy का प्रैक्टिकल प्रिपेयर करना है। तो आप पढ़ेंगे तभी तो प्रैक्टिकल कर पाएंगे, आपको वाइवा भी देना है। तो होंगे कि ये वाली बुक ट्वेंटी नहीं फोर्टी marks की है, ठीक है, जिसमें से आपका ये जो लास्ट चैप्टर है ना कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये अकेला आठ नंबर का है और बाकी के ये जो सारे चैप्टर्स हैं ये मिला के हैं आपके बारह नंबर के, ठीक है बच्चों। तो अब इसे करना कैसे है, देखो पहले दो चैप्टर तो बहुत ईजी हैं, एक ही दिन में निपट जाएंगे दोनों। क्यों? इसमें इसमें आपको क्या करना है, फर्स्ट वाले चैप्टर के अंदर आपको बैलेंस शीट का फॉर्मेट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट लर्न करना है, मेन हेडिंग सब हेडिंग, इस तरीके से, ठीक है। चैप्टर नंबर टू थोड़ा सा आपका थ्योरी वाला पार्ट है, बट थ्योरी कोई टफ वाली नहीं है, बहुत ईजी थ्योरी, आप रीड करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। इस कुछ पुरानी वीडियोज है मेरी, आप उसमें से जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम चैप्टर नंबर थ्री पे। चैप्टर नंबर थ्री है हमारा comparative statements, common size statements, कुछ ये हमें बनानी होती है। इसके सिर्फ पांच से छह क्वेश्चंस भी अगर आपने इसके प्रिपेयर कर लिए तो ये आपका चैप्टर डन। तो ये भी गुडविल की तरह आधे दिन में ही निपट सकता है। उसके, उसके बाद आपका फोर्थ चैप्टर है अकाउंटिंग रेशियोज का, जिसमें वैसे तो चैप्टर ईजी है बट बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारी रेशियोज है, ऑलमोस्ट एटीन क्वेश्चन, ऑलमोस्ट एटीन रेशियोज हैं आपको जो यहाँ पे प्रिपेयर करनी है और प्रैक्टिकल फाइल में भी काम आएगा ये आपका चैप्टर। तो इसको मैंने दिया पाँच दिन। तो आपको जब इस पाँच दिन के लिए आप इसको प्रिपेयर कर रहे होगे तो अपनी रेशियोज डिवाइड कर लेना डेज के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो उस तरीके से आपको इसको प्रिपेयर करना और बहुत सारे क्वेश्चंस इसके भी आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है आपका fifth chapter which is cash flow statement, very important, six marks का एक क्वेश्चन इसमें से भी आता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको लगभग इसके अंदर एक हफ्ता लगेगा, जिसमें आपको तीन एक्टिविटीज सीखनी होती हैं, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग। तो ऑपरेटिंग वाला जो है वो सबसे ज़्यादा आपका टाइम लेने वाला है, ठीक है। तो बाकी फाइनेंसिंग, इन्वेस्टिंग तो आप दो दिन में ही निपटा दोगे, बाकी आपका सारा टाइम जो जाएगा वो ऑपरेटिंग को ही करने में जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये बुक भी आपकी कंप्लीट होती है। कंप्लीट होने के बाद अगेन फिर से दो दिन आपको इसकी भी प्रैक्टिस करनी है। जिन सैम्पल पेपर्स में से आपने ये दो प्रिपेयर करे होंगे उसी के आगे आपको पार्ट बी मिलेगा, उसमें आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे दो दिन, ठीक है। तो देखो बच्चों ये वाला भी हमारा कितने दिन में कंप्लीट हो गया है, तो देखो बच्चों फोर्टीन डेज में आपकी ये बुक भी कंप्लीट हो गई। तो, तो देखो बच्चों फिफ्टी टू डेज में हमने काम अपना कंप्लीट कर लिया है। देखो अक्टूबर में है आपके थर्टी वन डेज और नवंबर में है थर्टी डेज, आपके पास सिक्सटी वन डेज हैं, लेकिन हमारा टारगेट फिफ्टी टू डेज में कंप्लीट हो रहा है। अब इसका रीज़न क्या है? देखो बच्चों, ये मैंने जो स्केड्यूल आपका बनाया है, जो स्ट्रैटेजी बनाई है, ये इस चीज़ को ध्यान में रखकर बनाई है कि अभी आप लोग स्कूल भी जा रहे हैं, अभी आप लोग स्कूल जा रहे हैं, आप वहाँ का भी काम करते होगे, वो भी पढ़ाई करते होगे, आपकी अलग सब्जेक्ट्स की भी आपको पढ़ाई करनी है। तो ये आपको इस तरीके से मैंने डिज़ाइन करके दिया है कि आप बाकी सब्जेक्ट्स को भी साथ में लेकर चल सकते हैं और अपना स्कूल भी मैनेज कर सकते हैं, राइट। उसके अलावा बीच में फेस्टिवल्स भी आते रहते हैं, तो अगर हमारे कुछ दिन वेस्ट भी होते हैं तो हम इजीली उस चीज़ को कवर अप कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब टारगेट तो आप लेके चलो कि 52 डेज में हमें कंप्लीट करना है, हमने माना है टू मंथ्स, लेकिन 52 डेज में हम कंप्लीट कर जाएंगे, ठीक है। बट सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाने के बाद फिर से आराम से नहीं बैठना है। देखिए ज़रा क्या करना है, 52 डेज हो जाने के बाद तीन दिन और आपने लगाने हैं, यानी कि टोटल 55 डेज, और अगले तीन दिन आपने previous year question papers prepare करने हैं। तीन घंटे का आपको टाइमर लगाना है और अब आपने देखना है कि क्या उस तीन घंटे में आप अपना पेपर कंप्लीट कर पा रहे हैं या नहीं। पेपर बहुत ईजी आता है Accountancy का, कंसेप्ट सारे पढ़े हुए होते हैं आपने। टाइम सिर्फ आप टाइम मैनेज नहीं कर पाते हो। बच्चे कहते हैं ना लेंदी पेपर था, लेंदी पेपर था, आपने प्रैक्टिस नहीं करी भाई। आप प्रैक्टिस करो, आप अपनी स्पीड इंक्रीज करो, और जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी स्पीड बनेगी ऑटोमेटिकली। टाइम देख के क्वेश्चन को सॉल्व करो कि यार ये इतने नंबर का क्वेश्चन है, मुझे इसे पाँच मिनट में कंप्लीट करना है, छः मिनट में कंप्लीट करना है, तो आपके हाथ उस हिसाब से चलने चाहिए। सो प्रैक्टिस करिए, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप उतनी ज़्यादा अपने पेपर को टाइम से कंप्लीट कर पाएंगे, ठीक है बच्चों। अच्छा चलिए, ये तो 55 डेज में आपका काम हो गया, तो मैडम 55 डेज बाद इसे भूल जाए? नहीं बच्चों, भूलना किसी भी चीज़ को नहीं है। जब तक बोर्ड एग्जाम नहीं आने हैं तब तक हम किसी चीज़ को भूलने वाले नहीं है अपनी। अब आपने फिर क्या करना है, आपने करना है फिर एवरी संडे आपकी प्रैक्टिस हो जाने के बाद हर संडे को आपको एक सैम्पल पेपर सॉल्व करना है, एवरी संडे। क्योंकि अब देखो आपकी Accountancy प्रिपेयर हो चुकी है, अब आप, आप बाकी सब्जेक्ट से प्रिपेयर कर रहे हो तो उनकी भी प्रैक्टिस करते रहो, और हर संडे टू संडे, क्योंकि उस दिन स्कूल नहीं होता, तो उसी टाइमिंग में आप तीन घंटे का अपना टाइमर लगा के आप अपने सैम्पल पेपर सॉल्व करो। अगर आपने स्ट्रैटेजी को follow कर लिया और आपने अगर ढंग से पढ़ाई कर ली इन 55 डेज के अंदर, मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपके डेफिनेटली नंबर बढ़िया आने वाले हैं। 80 आउट ऑफ 80 का जो आपका टारगेट है वो आप नहीं छोड़ोगे, अगर आपने बढ़िया तरीके से तैयारी कर ली तो। अगर आप केयरलेस हो गए तो भाई नहीं हो पाएगा। तो आपने क्या करना है, जहां भी आप पढ़ते हैं वहां पर आप इस, वहां पे आप इसको लिखकर लगा दीजिए, ताकि आपको डेली आप, आपका टारगेट दिखता रहे, डेली आपको पता चलता रहे कि यार मेरा टारगेट है, मुझे कंप्लीट करना है। अगर आप डिटरमाइंड हो कि हाँ, अगर आप हो कि यार मुझे 80 में से 80 लेकर आना है, ठीक है बच्चों। सो सो ऑल द बेस्ट. और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको स्ट्रैटेजी कैसी लगी, और अगर आपकी कोई और प्रॉब्लम है तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। और मेरे को डेली अपडेट भी कर सकते हैं टाइम टू टाइम कि मैम हमने ये वाला चैप्टर कंप्लीट कर लिया और वो कंप्लीट कर लिया है। ओके स्टूडेंट्स, बाय बाय और ऑल द बेस्ट. इसको अच्छे से follow करिएगा और जैसे जैसे मुझे मौका मिलेगा मैं आपके साथ मिलने के लिए आती रहूँगी। Till then bye bye.